तो hello friends, welcome to easy English summary. तो आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं क्लास सिक्स का चैप्टर नंबर सेवन, जिसका नाम है एक्सपर्ट डिटेक्टिव। तो ये जो कहानी है ये दो बच्चों की है जो कि भाई बहन होते हैं। उनमें से एक का नाम होता है निशद और दूसरी का नाम होता है माया। ये लोग ऐसा सोचते हैं कि उनके नेबर में जो मिस्टर नाथ रहते हैं वो एक क्रिमिनल है, जस्ट because वो अकेले रहते हैं और किससे ज़्यादा मिलते जुलते नहीं हैं। तो जो निशद होता है वो सात साल का होता है और माया जो होते हैं वो दस साल की होती है। और इस चैप्टर में एक्सपर्ट डिटेक्टिव इन्हीं को बताया गया है। तो जो इन दोनों की मदर होती है वो एक डॉक्टर होती है और मिस्टर नाथ जो होते हैं वो इनकी मदर के क्लिनिक में अक्सर आया करते हैं और इनकी मदर उन्हें बताती है कि मिस्टर नाथ जो हैं वो बहुत ही अच्छे आदमी हैं। और एक बार की बात है जब ये दोनों अपने गार्डन में खेल रहे होते हैं तो इनकी मार्बल्स जो होते हैं वो मिस्टर नाथ के घर में चले जाते हैं। तो जब ये लोग उन मार्बल्स को लेने जाते हैं फिर ये देखते हैं कि मिस्टर नाथ के फेस पर एक स्कार होता है। एक स्कार मतलब कोई निशान, जैसे कि चोट लगी हो। तो इन लोगों को ऐसा फील होता है कि पक्की बात है कि किसी पुलिस वाले ने इन पे हमला किया होगा जब भी कोई ना कोई क्राइम कर रहे होंगे। तो इसके बाद जो निशद और माया है इनके मन में और भी बहुत सारे सवाल उठने स्टार्ट हो जाते हैं मिस्टर नाथ के बारे में। इन्होंने अपने मन में बना लिया था कि वो एक क्रिमिनल है। तो इन लोगों ने सोचा कि मिस्टर नाथ के बारे में कुछ और जानते हैं। तो इसके बाद ये लोग क्या करते हैं कि रमेश नाम का एक डिलीवरी बॉय होता है जो मिस्टर नाथ को सुबह शाम खाना देता है। उससे ये लोग बात करते हैं। निशद जो है उससे फ्रेंडशिप कर लेता है और फिर वो पूछता है कि ये मिस्टर नाथ जो हैं ये आपसे कितने टाइम खाना मंगवाते हैं और कैसे कैसे, मतलब उसके बारे में इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करता है। तो रमेश उसे बताता है कि सुबह की चाय और दो टाइम का खाना जो है वो मैं इन्हें रोज़ डिलीवर करता हूँ और संडे के दिन यहाँ पर मैं डबल खाना डिलीवर करता हूँ क्योंकि इनका कोई फ्रेंड यहाँ पर विज़िट करने आता है। तो निशद और माया ये सोचते हैं कि वो जो फ्रेंड इनका आता है वो पक्की बात है इनका क्राइम पार्टनर होगा। तो जो रमेश है वो इन्हें ये भी बताता है कि वो जो आदमी है वो काफ़ी एक लंबा चौड़ा आदमी है। तो इसके बाद उनका जो विश्वास है वो और भी ज़्यादा पक्का हो जाता है। तो जो निशद है वो अपने बर्थडे वाले दिन क्लिनिक पे जाता है अपनी मदर के साथ। तो उस दिन जो मिस्टर नाथ हैं वो भी वहाँ पर आए हुए होते हैं। तो निशद जो है वो उन्हें एक क्रिमिनल की नज़र से देखता है कि वो एक क्रिमिनल है, लेकिन माया जो है वो उन्हें पक्की तरीके से क्रिमिनल मान ही चुकी होती है अपने मन से। तो ये जो टाइम था ये उनके समर वेकेशन का टाइम था और समर वेकेशन अब ख़त्म हो गई थी। तो इसके बाद इनके स्कूल ओपन हो गए थे। तो ये लोग जब स्कूल जा रहे थे एकदम से बारिश स्टार्ट हो जाती है। फिर उसकी वजह से जो इनकी मदर है वो बोलती है कि तुम लोग स्कूल मत जाओ और आज यहीं पे रेस्ट कर लो। तो इसके बाद जो निशद है वो एक कॉमिक बुक पढ़ने लग गया और जो माया है वो अपने डायरी में स्टोरीज़ बनाने लग गई मिस्टर नाथ के बारे में। फिर जो निशद है वो कहता है कि हमें बिना जाने समझे किसी को इस तरीके से क्रिमिनल नहीं बनाना चाहिए, हमें उनके बारे में जान लेना चाहिए। जो निशद है वो अब मिस्टर नाथ से फ्रेंडशिप करना चाह रहा था और वो बार बार माया को यही बात कह रहा था कि हमें किसी को बिना किसी प्रूफ के इस तरीके से ब्लेम नहीं करना चाहिए। तो इस चैप्टर में यही थे इस एक्सपर्ट डिटेक्टिव और यही थी इनकी स्टोरी। तो इस तरीके की और समरी जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.